इंडिया में जो नई क्रेटा लॉन्च हुई है उसमें आपको पांच बेहतरीन फीचर्स वो ऐसे मिलेंगे जो कि आपको Kia Seltos में भी नहीं मिलते हैं। तो आइए जानते हैं वो फीचर्स कौन कौन से हैं। पाँच।
ToplistProvider हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई नई वीडियो देखने के लिए।
पहला, paddle shifters with turbo petrol variant यानी स्टीयरिंग पर गियर्स। Hyundai Creta दो हज़ार बीस में आपको Kia Seltos वाला ही बिल्कुल one point four litre turbo petrol engine मिलेगा। इस इंजन के साथ क्रेटा में seven speed D C T automatic transmission मिलेगा। इसके अलावा क्रेटा में Hyundai paddle shifters यानी आपको इसमें स्टीयरिंग के ऊपर गियरबॉक्स मिलेंगे, एक तरफ से डाले जाएंगे एक तरफ से निकाले जाएंगे, जैसा आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ड्यूल क्लच ट्रांसमिशन के साथ पैडल शिफ्टर्स आपको Kia Seltos में नहीं मिलता है। पैनारोमिक सनरूफ, क्रेटा में इस बार Hyundai काफ़ी बड़ा सनरूफ दे रही है सेल्टोस के मुकाबले। ये सनरूफ काफ़ी प्रीमियम लगता है पहले के मुकाबले में। सेल्टोस में आपको बड़ा सनरूफ तो मिलता है पूरी दुनिया में, पर इंडिया में किया ने इसका सनरूफ छोटा दिया है। क्रेटा दो हज़ार बीस का सनरूफ काफ़ी स्मूथ होगा इंडिया में। अगली बात है remote engine start using blue link in manual variants. Creta एक काफ़ी फीचर्स वाली गाड़ी है। इस गाड़ी में काफ़ी हाई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। Hyundai ने क्रेटा के मैनुअल ट्रांसमिशन में ब्लू लिंक दिया है, इसकी वजह से आप इसको रिमोट से इंजन स्टार्ट और ऑफ कर सकते हैं, यानी इसको यानी इसको रिमोट से स्टार्ट भी कर सकते हैं और इंजन को स्टॉप भी कर सकते हैं, यानी बंद भी कर सकते हैं। जबकि सेल्टोस में आपको ये फीचर सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में दिया जाता है। चौथी बात है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। क्रेटा और सेल्टोस दोनों के मीटर के बीच में आपको seven inch full colour display मिलती है। क्रेटा का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर काफ़ी अच्छा लगता है सेल्टोस के सामने और इसका मीटर बिल्कुल फुल्ली डिजिटल दिया गया है इस बार क्रेटा का, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। पांचवी बात, touch control for auto air purifier. Creta में आपको इनबिल्ट ऑटोमेटिक एयर प्यूरीफायर मिलता है। ये सेम आपको सेल्टोस में भी मिलता है। दोनों गाड़ियों में आपको प्यूरीफायर के लिए डिस्प्ले मिलती है। क्रेटा की प्यूरीफायर की जो डिस्प्ले है वो टच डिस्प्ले है, जबकि सेल्टोस में वो नहीं है। तो ये पांच फीचर्स वो हैं जो कि यूनिक हैं क्रेटा के लिए। आपको इस कार के फीचर्स कैसे लगे, कार की लुकिंग कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए।